गुड मॉर्निंग बच्चों, आज मैं हिंदी कक्षा टू पाठ्य पुस्तक भाषा संचयन चैप्टर वन एक किरण पढ़ाने जा रही हूँ। इस कविता में कवि बच्चों को प्राकृतिक सौंदर्य की अनुभूति कराते हैं। सूर्योदय के समय का मोहक दृश्य हमारे सामने प्रस्तुत करते हैं। कविता की पंक्तियाँ इस प्रकार है। रेशम जैसी हंसती खिलती नभ से आई एक किरण, फूल फूल को मीठी मीठी खुशियाँ लाई एक किरण। अर्थात सूर्य निकलने समय मनुष्य के अंदर खुशी छा जाती है, आलस खत्म हो जाता है, सूर्य की रोशनी से फूल खिल उठते हैं और वातावरण रंग बिरंगा दिखने लगता है। परी ओस की थी एक बूंदे झिलमिल झिलमिल पत्तों पर, उनमें जाकर दिया जलाकर जयो मुस्काई एक किरण। अर्थात रात के समय जब ओस की बूंदें पत्तों पर पड़ती है, जैसे ही सूर्य की किरणें उस पर पड़ती है, वह दिया के समान चमक उठता है। तीसरा लाइन, लाल लाल थाली सा सूरज उठकर आया पूरब में, फिर सोने के तारों जैसी नभ में छाई एक किरण। जब सूर्य पूर्ण रूप से नभ में निकल आता है, तब वह लाल थाली के समान दिखने लगता है और उसकी किरणें सोने की आभा लिए पूरे नभ में छा जाती है। चौथा लाइन, एक किरण से बदल गया जग, चिड़िया गाती गीत चली, हवा चली खिल उठे पेड़ सब, सबको भाई एक किरण। सूरज के निकलते ही अंधकार खत्म हो जाती है और दूसरे दिन की शुरुआत हो जाती है। चारों तरफ खुशहाली चहल पहल का वातावरण हो जाता है। चिड़िया भी सूर्य के निकलने की खबर हमें अपने गीतों के माध्यम से दे देती है। पांचवा लाइन, सूरज आया दिन मुस्काया, जागी दुनिया भोर हुई, नया नया मन ताजा जीवन सबको लाई एक किरण। सूरज की एक किरण मनुष्य के अंदर आलस को दूर कर ताजगी भर देता है। उसी ताजगी के साथ मनुष्य अपने अपने कार्य में लग जाते हैं और दिन की शुरुआत हो जाती है। धन्यवाद।